दियर फ्रेंड्स, नो दाला चैनल के अंदर आपका स्वागत है, मैं रामभण मौर एड्वोकेट, आज चेप्टर बाइस सेक्शन दो सो च्छाषिट से दो सो कहतर शीयार पीशी के उपर चर्चा करूँगा, मुझे आसाईने विश्वास है कि आप मेरे साथ बढ़ने रहे हैंगे, और सेक्शन दो सो च्छाषिट के अंदर प्रिभासाइं दे गई हैं, प्रिभासाओं से ये सेक्शन शुरू होता है, क्या कहता है, कि अटेंडेंडेंस ऑफ पर्संस, कनफाइंड और डिटेंड इन परिजन, ये इसका शीर्शक है, तो इस सेक्शन में जो डेफि इस अटेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें have a punitive detention. e. There is vital distinction between the two kinds of detention. Punitive detention is intend to inflict punishment on a person who is found by the judicial processes to have committed an offense. that's... while Preventive Detention is not by way of punishment at all, but it is intended to prevent a person from indulging in conduct injurious to the society. The power of preventive detention has been recognised as a necessary evil and is tolerated in the say body of the society. In the larger interest of the security of state and maintenance of public order, it is a drastic power to detain a person without a trial. And there are many countries where it is not allowed to be exercised except in a time of war or aggression. इसके उपर जो है एक अथोर्टी है, 1980 सुप्रिम कोर्ट पे 746, it has also been reported in 1981 सुप्रिम कोर्ट के सी 608, और केस का नाम है फ्रांसिस कोरेली, मुलीन वर्सिज एड्मिस्टेशन यूटी ओफ डेली, तो डिटेंड के उपर हम बात कर रहे थे, फिर डिटेंड के उपर आईए, इसके माने यहा है कि इसके माने उर भी पाउर है, इसके अंदर डेटेंड की अन्य तरीके से भी होशकता है, लेकिन यहाँ पर यह कहता है, अब दूसरा जो है प्रीजन की प्रिवाशा दी है, प्रीजन इंक्लूर्ट्स एनी प्लेस विच है इस बीन डिकलेड़ बाई दा स्टेट गोवर्मेंट बाई जर्नल और स्पेशल ओर्डर तू ए सबसीडियरी जील, यानि सरकार किसी भी सत्हान को सबसीडियरी जील के रूप में घुशना कर सकती है, जर्नल ओर्डर से भी और स्पेशल ओर्डर से भी, जैसे कई बार किसी को कुछ ठीक अंदर जो है नजर्बंद कर दिया जाता है कि यो बाहर नहीं जा सकता, तो वो भी सबसीडियरी जील कहलाएगी, अब एनी दो पार्ट इसी तरह की फिचर्ज के साथ कोई दूसरी जगए, यह जो है दोनों की दोनों डेफिनेशन थी, अब हम 266 के उपर आते हैं, पावर टू रिक्वाइर अटेंडेंस ऑफ परीजनर्ज, जब कभी इस संगीता के तहत किसी जांच विचार्ण, ट्रायर या किसी एन्ने कारिये वाही के दोरान, यह लगता है कि जेड में कनफाइंड या डिटेंड वेक्ति को किसी आरोप का जवाब देने हैं, या किसी दूसरी कारवाई जो उसके विर्ध हो नया लेकर सामने ले आ जाना चाहिए, या नया हित्म साक्षी के रूप में परिक्षा ली जानी चाहिए, तो कोर्ट जेड के इन्चार्ज को या आदेश दे सकता है कि वह उस वेक्ति को आरोप या गवा सेकंड कलास नेट दिया है, तो उस पर सीजेम के काउंटर साइन होंगे, एन्ने था उस आदेश पर कोई कारवाई नहीं हो सकती, और इसकी खास बात ये है, कि जो उपधारा दो के अंदर कहा गया है, कि सीजेम के परती अस्ताक्सर के लिए जरूरी है, उसके साथ जो परत यह विवरन के साथ मेंस्टेट सीजेम को लखे गया। और सीजेंए इस विवरन पर विचार करके इनकार भी कर सकता है। इनसेशरी है कि तो कर दोड दो कम परति कारन पर संपिक अई सकती है कि किसी व्यक्ति या किसी वर्ग के आदमियों को जो सक कारागार में हैं कारागार से ना हटाया जाए जिन है कनफाइन या डिटेन किया गया है और जब तक ऐसा आदेश इन फोर्स है दारह 216 के आदिन किया गया आदिश सरकार के आधिश के चेह पहले का है या बाद का है Pixow पर लागूर नहीं होगा, उब थारह 2 क्या कहती है कि उब थारह ये क्या धिन, कोई आधिश देहने से पहले रैजे सरकार को कुछ बात होंगा इधान रखना होगा, वो बात क्या है, कि Nature of Offence, जुर्म Ash あई उसका क्या सभाव है ग्राउंड्ड जोन इंश को करागार में करना और साथ जाहरा है यह देखेज हैं से उसके ग्राउंड में यह चुस्त बेखति या उस स्रेणी के व्यक्तियों को कारागार के बाहर लाने पर लोक व्यव्यगन की संभाव ना हो सकती है ये भी सरकार ने सोचना है कि इन केस दे पास एनी ओर्डर तो क्या उसमें पॉब्लिक ट्रेंक्विलिटी तो नहीं हो जाएगी पॉब्लिक इंट्रेस्ट जनरली जो है उस पर तो कोई नुक्षान नहीं हो जाएगा तो इस तरीके से ये ओर्डर पास करने से पहले सरकार ने इन बातों का विचार भी करना है अब 270 क्या कहता है कुछ आकस मिखताओं के कारण जेड का जो भारशाध का दिकारी है वह भी मेजस्टेट के ओर्डर की पालना से इनकार कर सकता है किन सूरत में इनकार कर सकता है कि यदि जो आदमी वहाँ पर जेड में है उसको कोई ऐसी बिमारी है या इनफरमेटी है अंग से थिले जिसके कारण भार लेने के युग्य नहीं है या अंडर कमिटल होर ट्राइल या अंडर रेमांड पेंटिंग ट्राइल या कोई प्रिम्लिर इनकारी पेंटिंग है तो उसको पेश नहीं किया जाएगा दूसरा इसमें या जिस दिन इने अल्या बोला रहा है उससे पहले ही जेड़ से रिहा हो रहा हो जैसे एक आतमी के ठारा तारिख है ठारा तारिख के लिए बोला रहा है उसकी वो पंदरा को रिलीज हो रहा है जेड़ से तो इसलिए उस तो जेड भार साथक अधिकारी ऐसा ना करने का कारण न्यायले को भेजेगा कि आदेश की पालना में क्या विवस्ता रही क्या कारण था जिसके कारण वह उसका पालन नहीं कर सका परंतु जहां ऐसे वेक्तियों को कोहाई के लिए बुलाया है जहां बुलाया है उस स्थान की दूरी 25 किलोमेटर से जादा नहीं होगी तो जीड़ अधिकारी आदेश को मानने से इनकार नहीं कर सकता किन कारणों पर जो 297 के B में दिये हैं 298 का B क्या है गवाई के लिए तो 270 क्या कहता है कि a prisoner to be brought to court in custody कि जब prisoner को court में ले आ जाएगा तो उसे custody में ही अभी रक्षा में ही ले आ जाएगा दारा 270 के मानते हुए दारा 2661 के आदेश जहां जरूरी है वहाँ उसकी 2662 क्या दिन उस वेक्ति को नियाले में पेश किया जाएगा जिसकी आजरी अपेक्षित है और उसे नियाले में या उसके पास custody मजब तक रख्या जाएगा तब तक उसका friction यानि examination नहीं हो जाता और वापिस ले जाने के लिए नहीं कहा जाता यानि court friction के बाद ही ये कहेगी कि अब इस आत्मी को ले जाएगा और दोशो कहतर क्या कहता है पावर टू इसू कमिशन फोर एग्जामनेशन ओफ विटनेश इन परीजर जेड में किसी आत्मी की गवहाई जो है ले लिखने के लिए कमिशन के दोवारा प्रिक्षन के लिए भेजना तो CPC में भी कमिशन अपॉइंट करने का प्रावधान है उसका relevant section है 75 और order 26 में उसकी प्रकरिया है CPC में एक चैप्टर शोड़ा ए विशेश रूप से जोड़ा गया है जिसमें attendance of witnesses confined or detention in prisons है जिसमें रूल एक से साथ हैं जिसके तैत हाजरिक आदेश भी दिया जा सकता है तो इसलिए जिस तरीके से यहां जो आदमे confined in jail हैं उनकी गवाई के लिए या उनके मतलब कोर्ट मोब लाने के लिए जो provision है ये प्रतमान chapter 22 दिया गया है section 266 से 200 कहतर उसी परकार से CPC में chapter 16 A जोड़ा गया है जिसमें साथ रूल है एक से साथ जिसके तैत आजरी का आदेश भी दिया जा सकता है और commission की मारफ़त भी गवाई हो सकती है उसी तरह 200 कहतर CRPC में देखें क्या कहता है कि जेल में confined या detained किसी वेक्ती की साक्षी के रूप में section 284 अब इस section के साथ है 244 को भी पढ़ना है 244 क्या कहता है कि when attendance of witness is dispensed with and commission issued यानि आदमी के हाजरी माफ है और commission issue कर दिया तो commission जो है वहाँ जा करके उसका ब्यान लिखेगा किया दिन commission जारी करने की नयाले की सक्तियों का magistrate की सक्तियों पर कोई परवाव नहीं पड़ेगा यानि इस section के अंदर जो provisions है और section 284 जो commission appoint करने का section है वो एक दूसरे पर कोई परवाव नहीं डालेंगे और इसे धैक ऐसे भी नियम उस वेक्ति पर ऐसे ही लाग होंगे जैसे किसी अन्य वेक्ति के examination पर लाग होते हैं तो आज का हमारा ये chapter 22 section 266 से 200 कैतर समाप्त हुआ मैं आप सब का हमारे साथ बढ़ने रहने के लिए धन्यवाद करता हूँ और मुझे आसा ही नहीं विश्वास है कि यदि आपको ये lecture पसंद आया तो आप इसे लाइक करेंगे और channel को subscribe करेंगे ताकि अगला lecture आपको शमय पर मिलशके धन्यवाद जैहित